हिमाचल प्रदेश में होने वाले विधानसभा चुनाव से ठीक पहले सोनिया गांधी को एक और बड़ा झटका लगा है। दरअसल वहां के कद्दावर नेता आनंद शर्मा ने दरअसल अपने जो उन्हें समिति का अध्यक्ष बनाया गया था, प्रचार समिति का, उससे उन्होंने इस्तीफा सौंप दिया है सोनिया गांधी को। अब दोस्तों यहां पर समझने वाली बात यह है कि बार-बार लगातार congress पार्टी को झटके पर झटके क्यों लग रहे हैं, वो भी उन तमाम राज्यों में जहां पर विधानसभा चुनाव की तारीख जो है बहुत ही ज्यादा नजदीक आती चली जा रही है। लेकिन सोनिया गांधी ये फिगर आउट नहीं कर पा रही है कि आखिरकार ऐसी क्या वजह है जिसकी वजह से उनके नेता लगातार नाराज होते जा रहे हैं, वो एक के बाद एक पार्टी से इस्तीफा देते हुए चले जा रहे हैं। क्या वजह रही है, क्यों उन्होंने इस्तीफा दिया है और हिमाचल प्रदेश की राजनीति में सोनिया गांधी को कितना बड़ा इससे नफा नुकसान हो सकता है, इस पर हम सिलसिलेवार तरीके से चर्चा करेंगे। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए अब बात कर लेते हैं हिमाचल प्रदेश की राजनीति की। दरअसल आनंद शर्मा ने इस्तीफा सौंप करके सोनिया गांधी को हिमाचल प्रदेश में ही नहीं बल्कि दिल्ली के राजनीतिक गलियारों में भी भूचाल ला दिया है। आनंद शर्मा ने जब सोनिया गांधी को इस्तीफा दिया तो उसके साथ में उन्होंने एक चिट्ठी भी भेजी है सोनिया गांधी को। मुझे लगता है उससे सबक लेने की जरूरत है, क्योंकि अमूमन सोनिया गांधी के जो नेता इस्तीफा दे रहे हैं, congress पार्टी के नेता जो इस्तीफा दे रहे हैं, उनकी दरअसल वजह मुझे सिमिलर ही दिखाई दे रही है। आनंद शर्मा ने चिट्ठी लिखते हुए कहा कि वो बहुत ही ज्यादा पार्टी से नाराज हैं, पार्टी से खफा हैं, बहुत सारे डिसीजंस ऐसे लिए जा रहे हैं उनसे, उनके बिना इन्वॉल्वमेंट के, दरअसल उनसे बिना पूछे ही डिसीजंस लिए जा रहे हैं। वो अगर पार्टी के आला कमान से मिलने को लेकर भी अगर रिक्वेस्ट करते हैं तो उस रिक्वेस्ट को भी दरअसल नजरअंदाज किया जा रहा है। कहीं ना कहीं आनंद शर्मा ने यह भी कहा उस पत्र में कि उनके आत्मसम्मान को ठेस पहुंची है, लिहाजा अब वो और इसे बर्दाश्त नहीं कर सकते। उन्होंने चिट्ठी लिख करके बाकायदा भेजा है कि वो अपने आत्मसम्मान से समझौता नहीं कर सकते, लिहाजा वो अध्यक्षा सोनिया गांधी को इस्तीफा सौंप रहे हैं। congress पार्टी को मुझे लगता है कि ये समझने में इतनी ज्यादा परेशानी क्यों हो रही है, क्योंकि चाहे फिर वो गुलाम नबी आजाद का इस्तीफा हो, आनंद शर्मा का इस्तीफा हो, गुजरात में होने वाले तकरीबन पंद्रह नेताओं के इस्तीफे हों, जो भी नेता इस्तीफा देता है वो एक ही बात का जिक्र क्यों करता है बार बार कि सोनिया गांधी उन्हें नजरअंदाज कर रही हैं, मीटिंग में उन्हें बोलने नहीं दिया जाता, तमाम रिक्वेस्ट के बावजूद भी उनके ओपिनियन को दरअसल कोई भी तरजीह नहीं दी जा रही, उनकी रिक्वेस्ट को रिव्यू नहीं किया जा रहा है पार्टी की तरफ से। तो ये कहीं ना कहीं आत्मसम्मान को ठेस पहुंचाने वाली बात होती है, जिसकी वजह से ये नेता लगातार इस्तीफे पर इस्तीफे देते चले जा रहे हैं। लेकिन सोनिया गांधी, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी वाड्रा मुझे लगता है कि अभी भी इस चीज से बेखबर हैं कि उन्हें अपने नेताओं की सुननी पड़ेगी, नहीं तो ऐसे ही चुनाव दर चुनाव उनके हाथ से सारे के सारे राज्य निकलते चले जाएंगे और जो नेता हैं वो सारे के सारे पार्टी छोड़ करके चले जाएंगे। सिर्फ तीन लोगों की पार्टी बचेगी, प्रियंका गांधी वाड्रा, राहुल गांधी, सोनिया गांधी। क्योंकि जो सियासी तस्वीर पूरे देश से निकल करके सामने आ रही वो तो इसी बात की तरफ इशारा करती है कि कैसे congress पार्टी में नेताओं की बगावतों का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है। एक के बाद एक नेता जो है इस्तीफा देते चले जा रहे हैं सोनिया गांधी को, और वजह एक ही है, लेकिन सोनिया गांधी को यह समझ में नहीं आ रही है। बहरहाल हिमाचल प्रदेश में बहुत ही बड़े नेता माने जाते हैं आनंद शर्मा। अगर हम राजनीतिक पैठ की उनकी बात करें तो एक बड़ा तबका उनसे कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस रहता है, उनका एक बड़ा राजनीतिक समर्थन देखने के लिए मिलता है हिमाचल प्रदेश की दरअसल जमीन पर। तो ऐसे में जो उन्होंने इस्तीफा दे दिया है उसकी वजह से अब congress पार्टी को, सोनिया गांधी को बड़े लेवल पर मैं कहता हूं कि चुनावी खामियाजा दरअसल भुगतना पड़ेगा और इससे कहीं ना कहीं कांग्रेसियों की नींद उड़ने वाली है, ये मैं दावे के साथ में कह सकता हूं। बहरहाल जो इस्तीफा दिया है बड़े नेता ने हिमाचल प्रदेश में, वो भी ठीक विधानसभा चुनाव होने से पहले जो झटका दिया है सोनिया गांधी को, इस पर आपकी जो भी राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरी बड़ी खबर के साथ में। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड पर बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई बड़ी खबर लेकर आऊं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।